Hello everyone, good morning and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज है थर्सडे और सुबह के बज रहे हैं 6। तो बस अब भी जस्ट मैं उठी हूँ और आज मैंने सोचा कि आज मैं स्पेशल मेरा अर्ली मॉर्निंग का रूटीन शेयर करूँ आप लोगों के साथ, क्योंकि आज कबीर को इतना कुछ लंच में बनाकर नहीं देना है। उसने कल ही रात को उसे लेकर जो जाना था वही उसने लंच बॉक्स में पैक करके रख दिया है। सो वो कल सूखा सब नाश्ता लेकर जा रहा है, जैसे कि स्नैक्स वगैरह, बिस्किट वगैरह। और 15 दिन में एक बार अगर ऐसा खाए ना तो कोई दिक्कत नहीं है। और वैसे भी एक ही खाना खा कर के बोर हो जाता है, इससे अच्छा है कुछ नया नया करो तो उसे भी खाने में अच्छा रहेगा। सो उठने के बाद मैं सीधा किचन में नहीं जाती हूँ कभी भी। उठने के बाद मैं पहले तो बाल बनाती हूँ अपने और फिर करती हूँ ब्रश, क्योंकि मुझे उठने के बाद पहले मेरा काम रहता है फ्रेश होना, चाय पीना। सो वो मैं निपटाती हूँ, उसके बाद मैं कबीर का लंच बॉक्स बनाती हूँ। सो आज अच्छे से मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ एक मॉर्निंग का वीडियो शेयर करती हूँ, क्योंकि आज मुझे लंच बॉक्स नहीं कबीर का बनाना था, इस वजह से। सो मैं साथ में ब्रश भी करती जाती हूँ और साथ में मुझे लगाना रहता है मशीन। 2 दिन में एक बार ही अभी फ़िलहाल लगाती हूँ मशीन में, अभी हर रोज़ नहीं लगाती हूँ क्योंकि 3 लोगों के कपड़े भी इतने नहीं होते हैं। अगर हाँ बेडशीट वगैरह होता है ना तो उस टाइम पर मैं लगा लेती हूँ हर रोज़, बट 2 दिन में एक बार मशीन भी लगा देती हूँ। और साथ में जो भी मेरा काम होता जाएगा उस हिसाब से मशीन का भी काम हो जाएगा। तो 8 बजे तक तो सारे कपड़े ऊपर चढ़ भी जाएंगे। और मेरा जो सुबह का रूटीन रहता है ना गाइज़, वो कुछ इस तरह का होता है। पापा थे ना उस टाइम पर भी मेरा यही रूटीन रहता था। मैं सुबह उठकर पहले ब्रश करती थी, फिर चाय पीती थी और फिर और कुछ करती थी कबीर के लिए वैसे लंच बॉक्स का। सो और मैं अभी आ गई हूँ किचन में। सो पहले तो मैं बनाऊँगी मेरे लिए एक कप अच्छी वाली चाय। मुझे सुबह उठकर पहले चाय ही चाहिए, क्योंकि मुझे चाय के बगैर मेरा दिन का शुरुआत होता ही नहीं है, पता नहीं क्यों, लेकिन सुबह मुझे चाय अच्छी वाली एक कप चाहिए। और चाय चढ़ाने के बाद मैं लेती हूँ हमेशा की तरह एक अपना थायराइड का मेडिसिन, क्योंकि मुझे जब प्रेगनेंसी के टाइम पर ही मुझे थायराइड आया था। सो ना के बराबर था, लेकिन उस टाइम से ही मुझे डॉक्टर ने बोला था कि आप दवाई चालू रखो तो नॉर्मल रहेगा। सो शायद कबीर हो गया है 10 साल का। सो 10 साल से बस ले रही हूँ। और जब मैंने लास्ट टाइम रिपोर्ट करवाया ना, उस टाइम पर भी ना के बराबर थायराइड आया है। डॉक्टर ने बोला था अगर लेना हो तो लो, न कर कोई नहीं, लेकिन उसने बोला कि अगर लो तो सही है कि बड़े ना, थायराइड अपने हिसाब से इतना ही रहे।
सो बस एक ये भी मेरी लाइफ की अभी रोज़िंदा लाइफ के रूटीन में ऐड हो गया है कि इसके बगैर कोई भी काम नहीं क्योंकि ये कभी भूला भी नहीं जाता, मतलब कि कभी भूलती भी नहीं हूँ कि मुझे हाँ लेना है, हर रोज़ लेना है। सुबह उठकर पहले मुझे ये मेडिसिन्स लेना है, उसके बाद चाय पी सकती हूँ। तो यहाँ पर बैठकर मैं पहले एक कप अच्छे से पानी, सॉरी एक गिलास पानी पीती हूँ। और हमेशा सब बोलते हैं कि बैठकर पानी पीना चाहिए वरना घुटनों में दर्द होता है। सो बस यहाँ पर थोड़ी देर बैठूंगी, एक गिलास पानी पीऊँगी, उसके बाद पीऊँगी एक कप चाय। और सुबह उठकर पहले तो थोड़ा सा बॉडी स्ट्रेचिंग करना ज़रूरी है ताकि थोड़ा सा मॉर्निंग का शुरुआत अच्छा हो। वैसे भी मैं अभी फ़िलहाल थोड़ा सा वॉक करना भी शुरू कर दिया है, बीच में छोड़ दिया था क्योंकि जो लाइफ है ना, औरतों की लाइफ और ज़्यादातर हाउस वाइफ की लाइफ थोड़ा सा बिज़ी रहता, वो अपने लिए टाइम निकाल ही नहीं पाती है। अगर हो सके ना तो वो उसे भी सुबह जल्दी उठना पड़ता है 1 घंटा अगर अपने लिए कुछ करना हो, और पूरा दिन ऐसे चला जाता है, रात को भी अच्छे से टाइम नहीं मिलता कि शांति से हम लोग आराम करें। तो बस सुबह उठकर थोड़ा सा बॉडी स्ट्रेचिंग करने के बाद पीऊँगी मैं एक कप चाय। और उसके बाद थोड़ा सा रोशनी हो जाता है ना तो मैं दरवाज़े खोल देती हूँ, फिर थोड़ा सा एक आंगन में आती हूँ। मेरे सारे जो भी प्लांट्स वगैरह लगे हैं उनको देखकर मुझे बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। सो थोड़ा सा हल्का सा बाहर घूम लेती हूँ और उसके बाद जाऊँगी कबीर को उठाने। और दोपहर के जो मैंने कपड़े रखे थे वो भी फ़िलहाल अभी बाहर ही सूख रहे हैं, तो उनको भी ले लूँगी। शायद आप लोग भी जो देख रहे हैं हाउस वाइफ, उसका रूटीन भी शायद इसी तरह का रहता होगा मेरी तरह, या कुछ नया है <laughs> तो आप लोग भी मुझे बताइएगा, क्योंकि मेरा रूटीन तो यही है। अगर कबीर का लंच बॉक्स बनाना होता है ना उस टाइम पर कुछ इस तरह से मुझे नहीं टाइम मिलता है। हाँ, थोड़ा सा जल्दी उठना पड़ता है तो थोड़ा सा टाइम निकालती हूँ।
वरना तो इस तरह से सुबह जल्दी जल्दी मुझे अपना फ्रेश होने के बाद सुबह, क्योंकि उसका कुछ नया ही अलग अलग ही बनाना रहता है, तो फिर जल्दी जल्दी स्कूल का टाइम हो जाता है, फिर उसे छोड़ने जाती हूँ, तो वीडियो स्टार्ट करने का टाइम भी नहीं मिलता है। सो मैंने आज आप लोगों को बताया ना, थोड़ा सा आज मुझे इतना रिलैक्स था तो मैंने vlog से अपना सुबह से ही स्टार्ट कर दिया था। और बीच बीच में मैं कबीर को जाऊंगी उठाने, और क्योंकि वो उसे 2-3 बार उठाना पड़ता है ना, तो वो बोलता है मम्मी मुझे 5 मिनट सोने दे, 5 मिनट 5 मिनट, इसी तरह से वो 15 मिनट ऐसे ही निकाल देता है। फिर भी मैं उसे 6:47 को उठाने जाती हूँ ताकि वो उसका नींद भी कंप्लीट हो जाए। दोपहर को वैसे सोता नहीं है टीवी की वजह से, फिर टीवी देखता है, फिर इवनिंग को करता है होमवर्क। सो इसी तरह से पूरा दिन चला जाता है। रात को भी हमारा कोई टाइम टू टाइम नहीं रहता है कि हम लोग जल्दी सो जाते हैं, 11-12 बज ही जाता है। तो उसका दूध रख देती हूँ साथ में। आज हो गया है बोर्नवीटा ख़त्म, तो वो प्लेन दूध पिएगा भी नहीं, मुझे पता है। थोड़ा सा कुछ जुगाड़ करके उसे पिलाना पड़ेगा, वरना वो नहीं पिएगा। तो चलो अभी मैं जाती हूँ कबीर को उठाने। अभी वो नहीं उठेगा एक बारी में, लेकिन ट्राई करूँगी, उठ जाए तो ठीक है। तो वापस उसका दूध गर्म करके रख देती हूँ। और लंच बॉक्स देख लीजिए, उसी ने पैक करके रखा था कल। और ये एयर टाइट डिब्बा है, इससे इसमें कुछ भी रखो ना तो उस पर ख़राब नहीं होता, फिर एक सॉफ्ट नहीं होता है, कोई भी स्नैक्स डालो अच्छा रहता है एकदम। और कबीर भी उठ गया है और मैंने उसे दिया है एक बनाना, 2 बिस्किट और प्लेन दूध। तो अच्छा है थोड़ा सा वो खा ले तो, क्योंकि 9 बजे उसका रिसेस होता है और भूखे पेट तो अच्छा नहीं है, कुछ ना कुछ खिलाकर भेजो बच्चों को ताकि वो थोड़ा सा एनर्जेटिक फील करे। और मैंने पहले तो उसे एक गिलास पानी पिलाया था, क्योंकि कुछ भी हो सुबह उठकर पहले पानी ही पीना चाहिए, उससे पूरी हेल्थ मतलब कि अच्छा रहता है। और सुबह उठकर मैं कोशिश करती रहती हूँ कि उसे पानी पिला कर ही रखूँ, फिर भी वो आधा आधा ग्लास पी लेता है, उसके बाद ही दूध पीता है। तो मैं यहाँ पर उसका जो भी यूनिफॉर्म है वो यूनिफॉर्म भी मैंने कल रात को ही इस्त्री करके रख दिया था, ताकि सुबह कुछ इतना ज़्यादा मुझे करना ना रहे। वैसे मेरा बेटा गुड बॉय है, सुबह कभी स्कूल के लिए मुझे कभी परेशान नहीं किया है कि मम्मी मुझे नहीं जाना। हाँ, अगर उसका तबीयत ठीक ना हो ना तो थोड़ा सा उस टाइम पर थोड़ा सा वो नहीं जाएगा, मतलब कि हाँ अगर बॉडी में अच्छा नहीं है तो सभी करते हैं, बड़े भी करते हैं, तो ये तो बच्चा है। लेकिन आप पहले छोटा था ना, उस टाइम पर उसने मुझे बहुत परेशान किया था, बहुत रोता था स्कूल में, मैं भी जाती थी फिर मुझे रुकना पड़ता था वहाँ पर, बहुत ज़्यादा रोता था। लेकिन अभी तो अब हमेशा की तरह अच्छे से स्कूल चला जाता है। सो यहाँ पर मैं रेडी करती हूँ, साथ में उसे का दूध भी रखा है, क्योंकि उसने एक बनाना ही खाया है, लेकिन ज़बरदस्ती मैं उसे दूध पिला कर ही भेजती हूँ। कभी भी अपने बच्चों को भूखा ना भेजे, क्योंकि उससे अच्छा नहीं रहता। हाँ, किसी को आदत है कि ना जाए, मतलब कि कुछ खाए बगैर, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा होना फ्रेंड्स तो थोड़ा सा खिला कर भेजो, या तो फिर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स दे दो, खजूर दे दो। खजूर बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है, तो खजूर खिलाना ही चाहिए। तो मैं फ़िलहाल उसे कभी जूस नहीं पीता है बनाना का, वरना मैं बनाना मिल्क शेक ही बना देती हूँ, लेकिन उसे मैं थोड़ा सा इसी तरह से कच्चा दे देती हूँ, काजू बादाम फिर अखरोट, तो वो खा लेता है। थोड़ा सा रास्ते में बस में बैठकर भी थोड़ा थोड़ा सा खा लेता है। और कबीर का थोड़ा सा जब भी टाइम बचता है ना, जैसे कि स्कूल बस आने में अभी 15-20 मिनट है, तो बीच में मैं भी थोड़ा सा जो भी मेरा घर का काम है वो करती जाती हूँ। तो फ़िलहाल अभी मैं डाइनिंग टेबल और टीवी वो सब बहुत ज़्यादा डस्ट हो गया है, सो उसे मैं साफ़ करती जाती हूँ। और जो डाइनिंग टेबल है वो दिन में बहुत बार साफ़ होता है, क्योंकि दोनों दरवाज़ों के बीच में है, तो सामने दोनों सामने से बहुत ज़्यादा धूल आ जाता है। टीवी पर भी तो ऐसे लेयर हो जाता है सभी, मतलब कि धूल की। तो सुबह थोड़ा सा टाइम रहता ना, उस टाइम पर मैं करती जाती हूँ, जो भी मुझसे होता जाता है घर का काम वो मैं करती जाती हूँ।
चलिए अभी कबीर को जाते हैं स्कूल बस तक छोड़ने के लिए। रेडी होकर अच्छे से आज जाओ स्कूल। सही है ना कबीर? सही है।
और ये वाला वीडियो क्लिप है बुधवार मॉर्निंग का। मैं मेरे मम्मी के घर पर गई थी एक रात के लिए। सो हम लोग मंगलवार को ही चले गए थे, तो एक रात रुकी थी। कबीर को छुट्टी था बुधवार का, मतलब कि पतेती था उस टाइम पर, तो छुट्टी है आज उसको, तो बस इसीलिए मैं आ गई थी मेरे मम्मी के घर। और आज है अमास और दिवासा, तो मंदिर भी हम लोग आए थे। यहाँ पर महादेव का छोटा सा मंदिर है। सो वापस आने के बाद मेरी मम्मी ने बनाया था ढोकरी <laughs> तो बस वही अभी हम लोग खाएंगे। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है मीठा, कबीर को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इसे घी और गुड़ डालकर खाना अच्छा गर्मा गर्म मज़ा आता है बहुत ज़्यादा। तो बस पहले मैं कबीर को थोड़ा सा बना कर दे देती हूँ, उसके बाद मैं बना कर खाऊंगी। और आज मैंने सोचा है, मेरी मम्मी को फाइनल <laughs> बोल दिया है कि मुझे आज जाना ही है शॉपिंग करने के लिए, क्योंकि फिर मेरा रह ही जाता है, छोटी छोटी चीज़ें मुझे याद नहीं आती है और फिर जब ज़रूरत पड़ती है तब भूल जाती हूँ। तब मुझे फिर ये वो याद आता है कि अरे यार मुझे ये लेना था, ये लेना था। लेकिन आज मैंने मेरी मम्मी को बोल दिया है कि हम लोग जल्दी जल्दी खाना खाने के बाद जल्दी जल्दी चले जाएंगे, शांति से जितना कुछ लेना है वो याद याद कर कर के मैं ले लूँगी। <laughs> सो देख लीजिए, ये है ढोकरी, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। किस किस को पसंद है वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है।
और हम लोग 3:30 बजे निकल गए थे क्योंकि मेरी मम्मी के घर पर सब कुछ टाइम टू टाइम होता है। सुबह वो लोग उठते हैं 5 बजे, फिर उसका दोपहर का लंच रहता है 12 बजे और रात का डिनर रहता है 8 बजे। तो 2 बजे वो लोग कभी सोते नहीं हैं, वैसे ही पूरा दिन ऐसे निकल जाता है। तो 2 बजे से मेरी मम्मी मुझे बोल रही थी कि चल उठ जा उठ जा, लेकिन मैं सो गई थी थोड़ी देर। फिर उठने के बाद हम लोग आ गए हैं। मेरे जो भी मुझे कपड़े लेने थे, मैंने पहले सोचा था कि मैं मटेरियल में लूँगी उसके बाद स्टिचेस करवाऊँगी। सो पर यहाँ पर आई ना तो मुझे बहुत ही अच्छी अच्छी क्वालिटी में, मतलब कि बहुत ही अच्छी वाली कुर्तियाँ दिखी, फिर पेड़ था और अच्छा वाला सूट भी था। सो मैंने 3 लिए हैं फाइनल, तो मैं वो आप लोगों को दिखाऊंगी नेक्स्ट वाले vlog में, ठीक है। इस वाले vlog में बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो पहले पीते हैं गन्ने का जूस और फिर आगे बढ़ते हैं कि लेना क्या है। छोटी छोटी चीज़ें याद कर कर के ले लूँगी। और मैंने सोचा है कि आज मैं राखी भी ले लेती हूँ क्योंकि वापस आऊँगी ना तो फिर टाइम नहीं रहेगा, उस टाइम पर बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाएगा फ़िलहाल, क्योंकि अभी त्यौहार स्टार्ट हो गया है, रक्षाबंधन, जन्माष्टमी, फिर गणेश चतुर्थी, नवरात्रि, सब भी त्यौहार आने वाले हैं। सो मैंने राखी भी ले लिया है फ़िलहाल।
हेलो एवरीवन, तो अभी बज रहे हैं 11। तो आज मैं बहुत ज़्यादा जल्दी फ्री हो गई हूँ। जल्दी फ्री मतलब कि सुबह उठकर ही मैंने जो भी काम था ना वो सब निपटा लिया था। और वैसे भी मैं परसों गई थी मेरी मम्मी के घर पर, एक रात रुकी, फिर सुबह दोपहर में मुझे जाना था थोड़ा सा शॉपिंग वगैरह करना, तो वो भी मैंने इसी वाले vlog में ऐड कर दिया है, वो एक दो क्लिप्स थी जो। और फिर सुबह से आज मेरा एक अच्छा वाला, मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ एक अर्ली मॉर्निंग वाला वीडियो शेयर करती हूँ। तो होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। तो मैं अब भी जा रही थी किचन में, आज दोनों बाप बेटे के लिए बनाना है, मेरा है आज गुरुवार का उपवास। अभी मैं बस पूजा करके आई, थोड़े से कपड़े थे वो सुखा कर, बस वो सब सारा काम करने के बाद अभी मैं फ्री हुई हूँ। तो चाय तो नहीं पीनी है मुझे, क्योंकि मैं भूखे पेट चाय पीती हूँ ना तो मुझे एसिडिटी हो जाता है, इस वजह से चाय नहीं पीना। अभी दूध आया है तो दूध गर्म कर लेती हूँ और साथ ही साथ मैं अभी दोनों बाप बेटे के लिए खाना भी बना लेती हूँ। तो आलू बट और मटर पड़ा है थोड़ा सा, उसको ही फ्लावर और सभी को साथ में मिलाकर एक सब्जी बना देती हूँ और थोड़ा सा आटा गूंद के रख देती हूँ ताकि वो दोनों आ जाए। उस टाइम पर मुझे सिर्फ रोटी बनाना रहेगा। अभी 11 बज रहे हैं तो <laughs> अच्छा है कि शांति से काम करूँगी, फ्री हो गई हूँ जल्दी ना, तो इस वजह से। तो बस अभी थोड़े से जो दूध वगैरह है वो सब करती हूँ किचन में जाकर। लाइट भी चली गई है तो बस मैंने देख लीजिए इस तरह से थोड़ा सा सब्जी बनाया है, दूध गर्म कर लिया है और एक मेरे ग्लास, एक मेरे लिए बनाया मैंने मौसम्बी का जूस। लाइट थोड़ा सा पानी डाल देती, थोड़ा थोड़ा सा सब्जी था ना तो मिक्स बना दिया मैंने।
और जयेश मेरे लिए लेकर आए हैं फरारी पैटीज़, जो बहुत ही बढ़िया वाला एकदम गर्मा गर्म है। तो बस मैं फरारी पैटीज़ और चटनी खाऊंगी और साथ में जयेश और कबीर को भी दूंगी। तो ये है बहुत बढ़िया वाला फरार।
सो हेलो गाइस, अभी ऊपर सारे जो भी कपड़े हैं ना उन सबको मैं लेने आई हूँ। तो सुबह से मैंने अच्छे से सूख गए हैं अभी सारे कपड़े, तो ले लेती हूँ। और इसी के साथ हमारा आज का vlog भी ख़त्म करती हूँ। आवाज़ आ रहा है बाजू में, वापस काम शुरू हो गया ना इस वजह से, तो आज का vlog भी ख़त्म करती हूँ। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।